Hello friends, welcome to Gargi classes. आज डेट है 9 मार्च 2021। Indian Express की इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेते हैं जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ये वाली न्यूज़ जिसमें बताया जा रहा है कि जो रिजर्वेशन के लिए जो 50% कोटा सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने फिक्स किया था 1993 1992 का एक केस है, Indira Sawhney versus Union of India case, ठीक है। उस टाइम के उस वर्डिक्ट में 50% कोटा की कैपिंग लगा दी थी, बोला 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा। हाँ, एक चीज़ हो सकती है, कोई अन कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस अगर क्रिएट हो जाएं तो ये 50% का कोटा है, इसको ब्रीच करके 60% जितनी भी रिक्वायरमेंट हो उसके हिसाब से आगे इंक्रीज़ किया जा सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस मुद्दे पर फिर से एक बार सोचना चाह रहा है। देखो, इसमें दो तीन बातें हैं। नंबर एक, महाराष्ट्र में मराठा जो है वो डिमांड कर रहे हैं रिजर्वेशन की, तो उस केस को रिव्यू किया जा रहा है अभी। उस मुद्दे को, उस जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो निकाला गया महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, उसको रिव्यू किया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट में। और साथ में अभी हमें पता है कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए जो 10% कोटा भी फिक्स किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंड करके, तो उसको लेकर भी थोड़ा सा जो चीज़ है कहीं ना कहीं रिव्यू करने की बात आ रही है, क्योंकि रिजर्वेशन जो है वो 50% से ज़्यादा हो गया। क्योंकि बेसिकली हो क्या रहा था कि ये आप देखो इसमें मोटी मोटी बात, एक सेकेंड, कि 1979 में मंडल कमीशन को स्टैब्लिश किया गया था। उसको मतलब मंडल कमीशन के टास्क ये थी कि सोशियो इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस कौन कौन सी है उनके बारे में पता करें और कितनी पॉपुलेशन है और उसके हिसाब से रिकमेंड करें कि कितना रिजर्वेशन देने की ज़रूरत है। तो ओवरऑल 1979 के टाइम पे 22.5% रिजर्वेशन ऑलरेडी SC ST को गिवन था, जो कि इंडिपेंडेंस के बाद में ही दे दिया गया था। फिर मंडल कमीशन ने अपने रिकमेंडेशन के बेसिस पे बताया, बोला 27% 27% रिजर्वेशन और दिया देना चाहिए जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको। तो ऐसे करके रिकमेंडेशन तो 1979 में आ गई थी, बट इंप्लीमेंट हुई 1990 में, जब वीपी सिंह की गवर्नमेंट आती है और उन्होंने इंप्लीमेंट करके रिजर्वेशन का 27% और दे दिया। तो ऐसे करके आप देख सकते हो टोटल रिजर्वेशन कितना हो गया, 49.5%। अब यहाँ पर फिर इंदिरा साहनी, अब ये रिजर्वेशन जैसे ही दिया तो बहुत सारे लोगों ने ऑब्जेक्शन भी किया कि ऐसे ही एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के बेसिस पे रिजर्वेशन दिया जा रहा है, तो ये एडमिनिस्ट्रेशन में इनएफिशिएंसी लेकर के आ रहा है। फंडामेंटल राइट आर्टिकल 14 के अंडर में जो आर्टिकल 14, 15, 16 या फिर जो राइट टू इक्वालिटी वाले राइट्स का जो सेक्शन है पार्ट 3 में, बोलो उसका वायलेशन है। बट सुप्रीम कोर्ट की उस टाइम की 9 जजेस की बेंच, उसने Indira Sawhney versus Union of India act केस में ये चीज़ अपहेल्ड कर दी, बोला 50% तक का रिजर्वेशन दिया जा सकता है, आगे अगर रिजर्वेशन देना हो 50% से ज़्यादा तो उस केस में आपको एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेज हो तो ही किया जाएगा। ठीक है, तो मोटा मोटा क्रक्स तो हमने ले लिया, बाकी एक बार यहाँ से और एक्सप्लेन्ड पेज पे और है यही मुद्दा, दोनों को मिला करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि रशिया ने तो इंडिया को बाहर रखा, अफगानिस्तान में जो पीस टॉक्स चल रही हैं, बट यूएसए ने दिल्ली को मौका दिया है कि भाई टॉक टेबल होगी ना, बातचीत करने की जो टेबल है उस पर अब इंडिया भी पार्टिसिपेट करेगा। ये इंडिया के लिए एक अच्छी खबर है क्योंकि अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी हमारे पूरे रीजन के लिए प्रॉब्लम का कारण बनती है, साउथ एशिया में इंस्टेबिलिटी का कारण बनती है, क्योंकि वहाँ पर जो तालिबान का रूल अगर आता है ना तो एक्सट्रीमिज्म बहुत ज़्यादा फैल जाता है। तो एक तो ये वाला मुद्दा देखेंगे। दूसरा, बाइडन ने जो काबुल में जो डाइस है, मतलब पूरा ये जो खेल चल रहा है, इसमें दिल्ली को बुलाना क्या इंपॉर्टेंस रखता है, तो ये दोनों आर्टिकल्स हम एक साथ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा फ्रंट पेज पे एक आर्टिकल और है जिसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि अगर कोई भी जो overseas citizen of India card holder है वो अगर इंडिया में आकर के जर्नलिज्म या फिर रिसर्च का काम करना चाहे तो उनको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से अप्रूवल लेना पड़ेगा। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक बार गैजेट में पब्लिश हो गया ना, क्योंकि थर्सडे को ministry of home affair home affair ने गैजेट में ये नॉर्म्स पब्लिश कर दिए, तो बोलो वो लीगल हो चुके हैं, तो एक बार उस आर्टिकल का रिविजन हो जाएगा। यहाँ से आगे चलते हैं, एक्सप्लेन पेज पे ये आर्टिकल है रिविजिटिंग द कोटा टेम्पलेट, ये वही बात, ठीक है, 50% रिजर्वेशन वाली बात, उसको हम यहीं से दोनों को लिंक करके दोनों आर्टिकल्स को एक साथ देख लेंगे। फिर ये आर्टिकल है जिसमें ब्रेंट क्रूड ऑयल की जो पर बैरल प्राइस है वो इंटरनेशनल प्राइसेस रुपी डॉलर सेवेंटी से भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो इंडिया के ऊपर क्या असर है? देखो हमारे यहाँ पर क्रूड ऑयल पहले पहले से ही बहुत ज़्यादा प्राइस पे चल रहा है। रही सही में कुछ स्टेट गवर्नमेंट जैसे कि राजस्थान, वेस्ट बंगाल, मेघालय, असम, इन्होंने अपने स्टेट टैक्सेस को रिड्यूस किया है क्योंकि जो कॉमन मैन है उनके पॉकेट पे बर्डन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। तो इसके चलते इसकी वजह क्या है, ये अचानक से सत्तर डॉलर तक क्यों पहुंच गया? देखो एक वजह तो कोविड नाइन्टीन के बाद में जो सप्लाई डिमांड जो बढ़ी है ना कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन लगने के बाद में थोड़ी सी, तो एक तो उसकी वजह से रही सही में कल क्या सऊदी अरबिया की जो एक ऑयल फैसिलिटी है जिसका नाम है रास तनूरा, रास तनूरा, तो ये आप लिख लेना कि रास तनूरा ऑयल फैसिलिटी या रास तनूरा रीजन एसोसिएटेड कौन से कंट्री से है, तो सऊदी अरब। तो रास तनूरा पे हौती रिबेलियन जो कि यमन में है उन्होंने अटैक कर दिया।
ठीक है, तो इससे क्या हो गया, ये रास तनुरा वाली फैसिलिटी में वैसे तो कोई डैमेज नहीं हुआ, बट इंटरनेशनल माहौल बन गया है। देखो सारी चीज़ें कॉन्फिडेंस पे चलती है, economy is all about confidence, चाहे वो नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो चाहे आपके घर की हो। घर में अगर आप कॉन्फिडेंट हो ना तो फिर आप देखो घर में अलग ही माहौल चलता रहता है। और थोड़ा सा भी एक बार नेगेटिव सोचना शुरू कर दो, वही चीज़ अप्लाई नेशनली होती है, वही इंटरनेशनली होती है, ठीक है ना। तो ऐसे में क्या हो गया कि अटैक कर दिया ना हौती रिबेलियन। हौती रिबेलियन कौन है बेसिकली, कि यमन में एक कम्युनिटी है या फिर एक ग्रुप है रिबेलियंस का, जो कि ईरान के द्वारा सपोर्ट किया जाता है। अब ईरान एक शिया कम्युनिटी है, ठीक है, तो इधर दूसरी तरफ यमन का ही पड़ोसी देश है सऊदी अरब, जो कि सुन्नी कंट्री है। तो ऐसे करके ईरान और सऊदी अरब के बीच की जो राइवलरी है वो इधर यमन में भी चल रही है। पिछले छः सालों से सिविल वॉर चल रहा है, जिसमें एक तरफ तो सऊदी अरब लेड जो ग्रुप है सुन्नी कम्युनिटी वाले वो, और दूसरी तरफ हौती रिबेलियन जो कि ईरान की तरफ से सपोर्ट मिल रहा है वो। तो ऐसे करके यहाँ पे एक प्रॉक्सी वॉर सा चल रहा है सऊदी अरब और ईरान के बीच में। इसी के चलते ये हौती रिबेलियन जिनको ईरान सपोर्ट कर रहा है, उन्होंने सऊदी अरब की इस रास तनुरा ऑयल फैसिलिटी पे अटैक कर दिया। तो इसके चलते क्या हो गया, जो ब्रेंट प्राइस है वो राइज हो गई सेवेंटी डॉलर पर बैरल के हिसाब से। तो इंडिया में तो देखो ऑलरेडी प्राइसेस बहुत ज़्यादा है, हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलों का कारण बन सकता है ये, ठीक है। बाकी आर्टिकल आप खुद से देख लोगे कि आईआईएम कोलकाता में जो पूरा खींचतान चल रही है ना, उसको लेकर के किस तरीके से इनकी ऑटोनॉमी पर क्वेश्चन लगाए जा रहे हैं, वो चीज़ें आप एक बार देख लेना, क्योंकि एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा आर्टिकल है, क्योंकि आर्टिकल्स बहुत सारे हो जाएंगे, ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ आज। ओके, आगे चलते हैं। ये देखो वर्ल्ड, वर्ल्ड पेज पे भी वही न्यूज़ है रास तनुरा वाली, कि सऊदी अरब ने फिर जैसे हौती रिबेलियन ने ऑयल हार्टलैंड मतलब रास तनुरा पे अटैक किया, तो सऊदी अरब के डिफेंस के लिए यूएसए आ गया कि यूएसए जो है वो सऊदी अरबिया की डिफेंस के लिए कमिटेड है, हम बैकफुट पे नहीं जाएंगे। वैसे तो अभी क्या है, जनवरी 2020 के बाद में कई बार मतलब बातचीत हुई, तो यूनाइटेड स्टेट के जो प्रेसिडेंट है अभी करंटली जो बाइडन ने प्रेशर बनाने की कोशिश की थी इलेक्शन कैंपेन के टाइम पे बहुत बार कि रियाद जो है वो ह्यूमन राइट्स को कहीं ना कहीं एक तरीके से वायलेट कर रहा है। बट वही बात है कि यमन वॉर के चलते जो हौती रिबेलियंस का जो अटैक हुआ है ना अभी सऊदी अरब पे, रास तनुरा जो ऑयल फैसिलिटी है, तो उसको ध्यान में रखते हुए कहा कि बोला सऊदी अरबिया की डिफेंस के लिए हम एनी टाइम रेडी हैं और हम डिफेंड करेंगे, क्योंकि ये बहुत एक अच्छी कोalition है, दशकों पुरानी ये इनके संबंध है सऊदी अरब के और यूएसए के, ठीक है। तो मेन जो बात थी वो हमने देख ही ली, मैंने आपको समझा ही दिया। आगे चलते हैं।
फिर आ गए हम इकोनॉमी पेज पे। इकोनॉमी पेज पे हम एक तो आर्टिकल ये देखेंगे कि प्राइवेट कंपनीज क्यों लगातार एक कोशिश कर रही है कि एक नई एंटिटी स्टैब्लिश करे जिसका हम बोलेंगे न्यू अम्ब्रेला एंटिटी, NUE। पहले तो बात तो ये कि NUE क्या होता है इसके बारे में भी जानेंगे और ये किस पर्पज से और किसने प्रपोज किया है, ठीक है। तो प्राइवेट कंपनीज कहीं ना कहीं इसके लिए जल्दबाजी में है कि जल्दी से जल्दी ये स्टैब्लिश हो जाए, देखेंगे इस न्यूज़ को। इसके अलावा हमारे लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर है कि जो पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल है ना 2019 का, जो पार्लियामेंट में अभी चल रहा है अंडर स्क्रूटनी, ठीक है, तो वहाँ पर कुछ एक्सपर्ट्स का क्वेश्चन राइज करना अभी शुरू हुआ है, जिसमें से एक है कि जो डेटा है ना उसको परमानेंटली एनोनिमाइज रख के नहीं रखा जाएगा। एनोनिमिटी का मतलब होता है कि किस यूज़र का वो डेटा है उस यूज़र की आइडेंटिटी ओपन नहीं की जाएगी पब्लिक प्लेटफॉर्म में या कहीं पर भी डेटा शेयर किया जाएगा। तो इस चीज़ के लिए उन्होंने कहा कि ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है जहां पे डेटा को परमानेंटली एनोनिमाइज किया जाए, मतलब यूज़र की जो आइडेंटिटी है वो परमानेंटली हाइड रखी जाए। तो इससे घाटा क्या हो सकता है, क्या रिस्क है? बोला फ्यूचर में जब लोग उस पर्टिकुलर डेटा के लिए कंसर्न नहीं होंगे तो उस यूज़र को री आइडेंटिफाई करने के लिए वो डेटा काम में ले सकते हैं। जैसे कि री आइडेंटिफिकेशन का छोटा सा एग्जाम्पल बताया जा रहा है कि मान लो कोई ब्राउजिंग ब्राउज़र आप यूज़ कर रहे हो, चाहे क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स या फिर बिंग, जो भी आप यूज़ करते हो, तो उसमें आपने कुछ भी सर्च किया, सर्च करने के बाद में वो कंपनी उस डेटा हिस्ट्री को जो आपने कंटेंट एक्सेस किया ना सर्फिंग की, उसके बेसिस पे जो भी यूज़र है उस यूज़र का बिहेवियर ट्रैक कर सकता है कि नहीं, ये किस तरीके का बिहेवियर रखता है, क्या इसका टेस्ट है, तो उससे उस यूज़र की जो प्रिवेसी है वो वायलेट हुई कि नहीं। बस एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पे हाईलाइट की जा रही है कि परमानेंटली एनोनिमाइज नहीं किया जा रहा है, डेटा को परमानेंटली एक तर, एक तरीके से गुमनामी नहीं दी जा रही है कि परमानेंटली गुमनामी हो जाए तो फिर किसी को पता ही नहीं पड़ेगा कि हाँ कौन यूज़र था, किसने ये डेटा क्रिएट किया। बट परमानेंटली नहीं होने की वजह से री आइडेंटिफिकेशन का रिस्क है कि किस यूज़र का कैसा बिहेवियर है और यूज़र को ट्रैक करना, ये तो राइट टू प्रिवेसी के अगेंस्ट में चला गया, ठीक है। तो ये कंसर्न यहाँ पे बताया जा रहा है कि पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल में ऐसा प्रोविजन होना चाहिए जो कि मिसिंग है। तो आर्टिकल को यहीं पे डिस्कस कर लिया, नहीं डिस्कस करेंगे। आगे आपके सामने ये वाला जो आर्टिकल है, ये वाली न्यूज़ है जो अभी रिसेंटली 25 तारीख को जो नए नए रूल्स जो डिक्लेयर किए गए ना, information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rule 2021, ठीक है, तो उन रूल्स को कहीं ना कहीं एक तरीके से उनके अगेंस्ट में पिटिशन रजिस्टर कर दी भी गई है जर्नलिस्ट के एक ग्रुप के द्वारा दिल्ली हाई कोर्ट में। अब देखते हैं क्या वर्डिक्ट आता है, क्या इसके स्टेटमेंट होते हैं, आगे टाइम बताएगा। फिलहाल तो केवल इतना ही है कि रजिस्टर हो गया है केस, ठीक है। तो इकोनॉमी पेज पे सिर्फ एक ही आर्टिकल है जो हम डिटेल में देखेंगे। साथ में एक न्यूज़ और है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि जो नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल है उसके पास में ज्यूरिसडिक्शन है कि वो कोई भी डिस्प्यूट उसको और इंसॉल्वेंसी से रिलेटेड, ठीक है ना। मान लो इंसॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है कि एक बैंक से कोई उधार ले ले और उसको पैसा चुका नहीं पा रहा है, ना तो ब्याज ना मूल, ना तो प्रिंसिपल ना इंटरेस्ट रीपे कर पा रहा है, तो उस पर्टिकुलर एंटिटी को इंसॉल्वेंट कंसिडर कर लिया जाएगा, पहली बात तो। दूसरा, अगर उस चीज़ को, इंसॉल्वेंसी को किसी पर्टिकुलर ट्रिब्यूनल या फिर कोई भी कोर्ट ने, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने ये डिक्लेयर कर दिया कि वाकई में ये चुकाने लायक नहीं है, तो इसको फिर बैंकरप्ट बोलना शुरू कर दिया जाएगा। तो इंसॉल्वेंसी से रिलेटेड अगर कोई भी मुद्दा है तो उस मुद्दे को, उस डिस्प्यूट को एनसीएलटी अकेला अपने हिसाब से हैंडल कर सकता है, ये बात कही सुप्रीम कोर्ट ने। तो आप एनसीएलटी के बारे में गूगल करके थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। अब देखते हैं आर्टिकल्स को डिटेल में। फर्स्ट न्यूज़ है कि 50% कोटा का जो जजमेंट है, इंदिरा साहनी जजमेंट या फिर मंडल कमीशन केस भी बोला जाता है इसको, तो बोले इसको एक बार फिर से देखने की ज़रूरत है क्या। सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ को जल्दी ही डिसाइड करेगा कि बड़ी बेंच के सामने ये चीज़ भेजनी चाहिए या फिर नहीं भेजनी चाहिए। बेसिकली अभी महाराष्ट्र में मराठा कम्युनिटी को रिजर्वेशन देने की बात थी और उसमें लगभग रिजर्वेशन जो था वो बढ़कर के मराठा कम्युनिटी को रिजर्वेशन देते ही वो रिजर्वेशन का जो प्रोविज़न है वो 50% से ज़्यादा हो गया, जो कि 1992 में जो Indira Sawhney versus Union of India case जो था उसकी लिमिट को ब्रीच कर रहा है। इस Indira Sawhney versus Union of India 1992 case को मंडल जजमेंट भी कहा जाता है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के 9 जजेस की बेंच ने सिक्स इंस्टू थ्री की वर्डिक्ट में डिसाइड किया था। छः ने फेवर किया था कि 50, अ, क्या बोलते हैं, जो 27% रिजर्वेशन प्रोविज़न था ओबीसी के लिए, बोला वो बिल्कुल सही है, जबकि 3 ने कहा था कि बिल्कुल गलत है। बट ये 6 ने जो कहा था ना, इसके बाद में फिर कुछ और आउटलाइंस भी दी थी, वो हम अब सीधा चलेंगे एक्सप्लेन पेज पे, तब और डिटेल में देख पाएंगे। देखो अभी मंडे को क्या है, एक तो मुद्दा ये है कि जो 102 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया, जिसके बेसिस पे स्टेट्स की जो पावर है ना रिजर्वेशन के लिए socio economic socio educationally backward classes को कंसिडर करना कि भाई ये पर्टिकुलर कम्युनिटी है जिसको अभी रिजर्वेशन नहीं है और ये सोशली बैकवर्ड है, एजुकेशनली बैकवर्ड है, तो उनको रिजर्वेशन देने का से जो स्टेट गवर्नमेंट का या स्टेट लेजिस्लेचर का है वो कहीं ना कहीं 102nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के बेसिस पे स्टेट्स को नहीं दी गई है। क्योंकि क्या प्रोविजन किया गया, बोला केवल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है ना वो डिफाइन करेंगे कि कौन सी कम्युनिटी सोशियो एजुकेशनली बैकवर्ड है। तो इसमें क्या हो गया, फेडरल सिस्टम के अगेंस्ट में गया कि नहीं। हमारे यहाँ पर फेडरेशन है जिसमें यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट साथ में मिलकर के काम करती है, और यहाँ पर केवल प्रेसिडेंट को आपने ये पावर दे दी आइडेंटिफिकेशन की, तो स्टेट्स के लिए कहीं ना कहीं सवाल आ गया कि स्टेट इस चीज़ को जज भी मतलब कदम उठा भी सकते हैं कि नहीं। अगर हाँ तो फिर बाद में ये प्रोविज़न क्यों, अगर ना तो दूसरी तरफ ये महाराष्ट्र राज, ये जो हरियाणा में जाटों के लिए, आंध्र प्रदेश में ये अलग, और ये पाटीदारों की डिमांड हो रही है गुजरात में रिजर्वेशन की, तो वहाँ पर क्या स्टेट कदम उठा पाएंगे या नहीं, उस चीज़ के लिए अब सुप्रीम कोर्ट जल्द ही, अब देखो 9 जजेस की बेंच थी ना पहले इंदिरा साहनी वाले केस में, तो अब 11 जजेस की कम से कम बेंच बिठानी पड़ेगी सुप्रीम कोर्ट को, क्योंकि अगर पहले कोई कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन किसी जज मतलब किसी बेंच ने दे दी, तो जितने जजेस पिछली बार वाली बेंच में थे ना उसके कंपैरिजन में 2 जजेस एक्स्ट्रा अब की बार करने पड़ेंगे। अगर आप चाहो कि 9 जजेस की बेंच की रूलिंग को 9 जजेस की बेंच ही ओवर रूल करे, ऐसा नहीं हो सकता। करने के लिए 11 जजेस या 13 जजेस की बेंच कम से कम बिठानी पड़ेगी। आगे चलते हैं। बेसिकली हुआ क्या था कि 2018 में 102वां जब अमेंडमेंट लाया गया तो आर्टिकल 342 ए इंसर्ट कर दिया गया था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, और उसमें प्रेसिडेंट को एम्पावर कर दिया कि प्रेसिडेंट जो है वो स्पेसिफाई कर सकते हैं सोशियो एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस को अलग-अलग स्टेट्स में या यूटीज़ में वहाँ के गवर्नर के साथ में कंसल्ट करके। तो आप देखो गवर्नर के साथ कंसल्टेशन प्रेसिडेंट करेंगे तो भाई स्टेट लेजिस्लेचर का रोल कहाँ पे आ गया, तो ये तो फेडरेशन सिस्टम के अगेंस्ट में चला गया ना हमारे फेडरलिज्म के लिए। तो इस पॉइंट पर कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट जो है सोच रहा है कि अब जल्दी से जल्दी जो हमारे पास में ऑलरेडी वर्डिक्ट अवेलेबल है 1992 का इंदिरा साहनी केस या मंडल कमीशन जजमेंट, बोलो उसको हमें एक बार रिव्यू करने की ज़रूरत है। तो लार्जर बेंच हम जल्दी स्टैब्लिश करेंगे और फिर उसके बाद में वो रिव्यू करेंगे। देखो मराठा महाराष्ट्र वाला जो केस है ना वो ये है कि मराठाओं को 12 से 13% रिजर्वेशन देने की बात की गई, जो कि 50% से ज़्यादा चला जाता है। बट हमने ऑलरेडी देखा कि इंदिरा साहनी केस में क्या बोला था सुप्रीम कोर्ट ने कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन का प्रोविज़न नहीं होना चाहिए। अब हम एक्सप्लेन पेज पे चलते हैं, वहां पर और डिटेल लेते हैं। एक्सप्लेन पेज पे आर्टिकल का नाम है रिविजिटिंग द कोटा टेम्पलेट। देखो सुप्रीम कोर्ट जो है वो एग्जामाइन कर रहा है मराठा रिजर्वेशन के लिए और साथ में उसको इंटरप्रीट किया जा रहा है Indira Sawhney versus Union of India case 1992। और अभी जो है कहीं ना कहीं एक पोटेंशियल रिकंसिडरेशन की बात की जा रही है कि फ्यूचर में फिर से इस 1992 जजमेंट को आज के सिनेरियो में ध्यान में रखते हुए एक बार रिव्यू किया जाए तो 11 जजेस की बेंच है वो स्टैब्लिश की जा सकती है। इंदिरा साहनी केस को मंडल केस भी बोलते हैं, आप कंफ्यूज मत होना, मैं 5 बार बोल चुका हूँ, ठीक है। अब बात यह आ जाती है कि सुप्रीम कोर्ट क्यों इस बात को ध्यान में या संज्ञान में ले रहा है। देखो अभी जो क-, 5 जजेस की बेंच है उसके सामने महाराष्ट्र का जो केस आया हुआ है ना, उसके चलते ये दिमाग लगाया जा रहा है, क्योंकि अभी क्या है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने मराठाओं को 16% रिजर्वेशन दे दिया था, ठीक है, बट उसको रिड्यूस करके फिर 12 से 13% में कर दिया गया, क्योंकि वहां पर एक कमीशन स्टैब्लिश किया गया था जो था स्टेट बैकवर्ड क्लासेस कमीशन, और उन्होंने कमेंट किया कि 16% तो ज़्यादा हो जाएगा, 12 से 13% रिजर्वेशन की ज़रूरत है according to their population ratio. तो ऐसे करके आप देखोगे बॉम्बे हाई कोर्ट में जब ये मुद्दा गया तो बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक बार इसको केस को अप्रूवल दे दिया, बोला दैट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस रिजर्वेशन को कंटिन्यू कर सकते हो। बट वही बात है कि बॉम्बे हाई कोर्ट के इस वर्डिक्ट के अगेंस्ट में जाकर के पिटिशन अब कहाँ पहुंच गई, सुप्रीम कोर्ट में, और उसी पर ध्यान दे रही है सुप्रीम कोर्ट। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ पर ध्यान, इस मतलब फोकस्ड है कि क्या हमें इंदिरा साहनी वाले केस को रिव्यू करने की ज़रूरत है आज के टाइम पे, ये है पूरा मुद्दा। ठीक है, तो ये मैंने बता ही दिया आपको कि वर्टिकल कोटा फिफ्टी पर, फिफ्टी परसेंट। देखो कोटा भी दो तरीके के होते हैं, वर्टिकल कोटा दैट मीन्स इस तरीके से आप डिवाइड करो, A community, B community, C community, इसको इतना इतना रिजर्वेशन है। फिर उसके अंदर जो कम्युनिटी ए कम्युनिटी की सब categories A B C D, उनके बीच में भी आप क्लासिफिकेशन करो, वो हो जाएगा हॉरिजॉन्टल डिवीजन। ठीक है, तो इस तरीके से वर्टिकल कोटा 50% तक फिक्स किया हुआ है इंदिरा साहनी केस के अंडर में सुप्रीम कोर्ट में। अब देखते हैं इंदिरा साहनी केस क्या था। अब ध्यान से मैंने समरी दे दी, बस वही रिवाइज हो रही है, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। देखो 1979 में सेकंड बैकवर्ड क्लासेस कमीशन, जिसको मंडल कमीशन बोला गया था, वो गवर्नमेंट ने सेटअप किया और ये टारगेट दिया था कि भाई आप सोशियो एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस को आइडेंटिफाई करो। तब मंडल कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दी तो बावन परसेंट पॉपुलेशन का पता पड़ा जो कि सोशियो एजुकेशनली या इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस कंसिडर थी, एस ई बी सी, और कहा कि सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन इन एस ई बी सीज को देने की ज़रूरत है। तो ऑलरेडी जो था रिजर्वेशन जो एस सी एस टीज़ के लिए वो कितना था, साढ़े बाईस परसेंट। तो ओवरऑल दोनों को दे, फिर बाद में देने की बात हुई तो 1979 में ये जब मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन आ गई तो उसके बाद में इंप्लीमेंटेशन में ये आया नहीं था। फिर उसके बाद में 1990 में जब वीपी सिंह की सरकार जब आती है तब उन्होंने मंडल की रिपोर्ट को इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया और ऐसे करके टोटल रिजर्वेशन कितना हो गया, twenty two plus twenty two point five plus twenty seven percent, तो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट आ गया। तो इसके अगेंस्ट में वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट भी हुए थे, कईयों ने खुद को जला भी लिया था, बहुत ज़बरदस्त मतलब एक तरीके से माहौल बना था उस टाइम पे। फिर केस जाता है नौ जजेस की बेंच में और सुप्रीम कोर्ट में, और उन्होंने वर्डिक्ट दिया छः तीन के रेशियो में और डिलीवर किया गया 1992 में। तो ये है आपका इंदिरा साहनी केस। अब इसमें क्या वर्डिक्ट क्या आया था वो देखते हैं। वर्डिक्ट ने ये कहा कि कोर्ट ने अपनी तरफ से अपहेल्ड किया कि भाई हमें ज़रूरत है वाकई में 27% रिजर्वेशन देने की, जो बैकवर्ड एजुकेशनली और सोशली इकोनॉमिकली जो बैकवर्ड क्लासेस हैं उनको रिजर्वेशन देना चाहिए। तो इसके बेसिस पे उन्होंने रिजर्वेशन को अपहेल्ड किया, बट साथ में ये भी कहा कि ये जो रिजर्वेशन दिया जा रहा है इसको कहीं ना कहीं 50% लिमिट के अंदर अंदर ही रखने की ज़रूरत है। ये आगे हम देख लेंगे। खैर यहीं पे आ जाते हैं वापस से कि 27% रिजर्वेशन को जो कि बैकवर्ड कास्ट थी, ओबीसी जिसको हमने बोला, उनको कंसिडर करना शुरू कर दिया कि जो कास्ट है उनके बेसिस पे देने की ज़रूरत है और उसको कंटिन्यू करने की बात की।
साथ में प्राइमा फेसी एक बार में तो ये देखा जाए कि जो लिस्ट है बैकवर्ड क्लासेस की उस पर अटैक होना शुरू हो गया था कि किसको आप कंसिडर करोगे किसको नहीं करोगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जिन भी कास्ट को अगर आप कंसिडर करते हो और अदर बैकवर्ड क्लासेस के तौर पे, उनकी क्लोजर एग्जामिनेशन होने की ज़रूरत है, एक क्लैरिटी होने की ज़रूरत है कि वो क्या प्रोफेशन है, किस तरीके का वो काम करते हैं और कमीशन ने क्या रेफरेंस दिया है, उन रेफरेंसेस को क्लोजली स्क्रूटनाइज करो, फिर उसके बाद में आप कंसिडर करो। तो इसके बेसिस पे आप देखोगे सोशियो एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस को रिजर्वेशन देना जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 15 के क्लॉज 4 में दिया हुआ है कि बैकवर्ड क्लासेस को आप रिजर्व, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए कुछ फैसिलिटी कर सकते हो जिसका नाम है रिजर्वेशन। तो ऐसे करके ओबीसी को रिजर्वेशन मिल जाता है 27% और इसको सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से कंटिन्यू बनाए रखा। देखो रिजर्वेशन को लेकर के पहले भी दो केसेस हैं, 1963 का एक केस है M R Balaji versus state of Mysore और एक है 1964 का Devadasan versus union of India. उस टाइम पर रिजर्वेशन जो ओबीसी के लिए पहले कमीशन स्टैब्लिश हुए थे तो उन्होंने ये कहा था, उसमें जजमेंट में क्या आया था कि बोला एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी काम करने में, क्योंकि रिजर्वेशन में आपको क्या, आप क्या करोगे, जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं या वीक परफॉर्म कर रहे हैं बोलो उनको भी आप आगे लेकर के आ जाओगे, तो इसकी वजह से एडमिनिस्ट्रेशन में इनएफिशिएंसी आएगी। और इसी बात को ले ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था 1992 वाले जजमेंट में भी कि भाई 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन कोटा हमें नहीं रखना है, हाँ केवल और केवल एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेज आ जाए तब जाकर के ये 50% वाली लिमिट है वो ब्रीच की जा सकती है। बट अभी महाराष्ट्र ने या गुजरात ने या आंध्र प्रदेश ने जो भी प्रोविज़न डाले हैं उन्होंने कोई एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस नहीं दी है। ओके, देखो महाराष्ट्र का रिजर्वेशन जो है वो इंदिरा साहनी केस के साथ में कैसे कनेक्टेड है। देखो 102 नंबर का जो अमेंडमेंट एक्ट आया था ये हमने देखा 2018 में, जिसमें प्रेसिडेंट को पावर दे दी गई थी कि वो किसी भी कास्ट को या क्लास को बैकवर्ड क्लास कंसिडर कर सकता है अलग अलग स्टेट में, अलग अलग यूटीज़ में। तो यहाँ पर पॉइंट क्या आ गया कि भाई स्टेट्स का से क्यों नहीं है यहाँ पर, तो ये तो कहीं ना कहीं फेडरल इशू के अगेंस्ट में चला गया। इसके अलावा 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जब आया था जो कि 2019 में पारित किया गया, जिसमें 10% रिजर्वेशन दे दिया गया गवर्नमेंट के द्वारा गवर्नमेंट जॉब्स में और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में on the basis of the economically weaker category, जो ईडब्ल्यूएस जो रिजर्वेशन दे दिया वो। तो ऐसे करके टोटल रिजर्वेशन जो है वो 50% की लिमिट को ब्रीच करता हुआ दिखाई दे रहा है। इन सारे मुद्दों को मिलाकर के अब सुप्रीम कोर्ट जो है सोच रहा है कि जल्दी से जल्दी 11 जजेस की बेंच स्टैब्लिश की जाए और उस जजेस उन बेंचेस के द्वारा ये उस बेंच के द्वारा ये पूछा जाए कि भाई आप कॉन्स्टिट्यूशनलिटी चेक करो, ये जितने भी रिजर्वेशन के मुद्दे हैं इन सबको ध्यान में रखकर।
ठीक है, अब बात यह है क्या कोई ऐसा स्टेट है जिसने 50% की लिमिट को ब्रीच कर रखा है? जी बिल्कुल, तमिलनाडु है, जहां पर Tamil Nadu backward classes, schedule caste and schedule tribe reservation seat in educational institute and appointment and post in service under the state act 1993, यहां पर रिजर्वेशन को बढ़ा करके 69% कर दिया गया था। और आप देखोगे ये 69% स्टेट गवर्नमेंट ने नहीं किया था, स्टेट गवर्नमेंट ने तो अपनी तरफ से प्रपोजल दिया और 1993 के टाइम पे आप देखोगे कोalition सरकारें थी, साउथ की जो पार्टीज हैं उनकी डोमिनेंस हुआ करती थी। ऐसे चलते कोalition सरकारों ने फिर बाद में 69% जो रिजर्वेशन का तमिलनाडु का प्रोविजन था उसको उठा करके डाल दिया नाइन्थ शेड्यूल में। ठीक है, इंदिरा साहनी जजमेंट के बाद का है ये मुद्दा, जबकि इंदिरा साहनी केस में क्या बोला था, 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं देना, उसके बावजूद sixty eight, sixty nine percent reservation दिया और नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया। और नाइन्थ शेड्यूल आपको पता है ही कि शुरुआत में जुडिशियल रिव्यू से बियॉन्ड था कि आर्टिकल 31 ए ऑफ the constitution क्या कहता है कि भाई नाइन्थ शेड्यूल है ना, उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते हो अगर नाइन्थ शेड्यूल में कोई ऐसा कानून पड़ा है जो कि फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करे। तो इस चीज़ के लिए कहीं ना कहीं बहुत बड़े सवाल उठने लग गए थे। तो इसका मतलब तो कोई भी कानून बना दी सरकार और उसको नाइन्थ शेड्यूल में डाल दे तो कोई सवाल ही नहीं कर पाएगा। जी बिल्कुल भी नहीं। हुआ क्या कि 2007 में I R Coelho versus state of Tamil Nadu case, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा, नाइन जज, नाइन जजेस की बेंच ने यूनानिमसली बिना कोई मतभेद के क्लियरली कहा कि भाई नाइन्थ शेड्यूल है ना, उसको आप जुडिशियल रिव्यू के एम्बिट से दूर नहीं ले जा सकते। अगर फंडामेंटल राइट्स को ब्रीच कर रहा है तो कोई इशू नहीं है, बट बेसिक स्ट्रक्चर को अगर कॉन्स्टिट्यूशन को ब्रीच करता है कोई भी कानून, चाहे वो नाइन्थ शेड्यूल में हो चाहे कोई से शेड्यूल में हो, उसका जुडिशियल रिव्यू होगा, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल स्क्रूटनी होगी। अगर वो वायलेट करता है तो उसको स्ट्राइक डाउन किया जाएगा। तो अल्टीमेटली क्या हो गया 2007 के I R Coelho versus state of Tamil Nadu के बेसिस पे कि नाइन्थ शेड्यूल भी अब जुडिशियल रिव्यू के अंडर में है, ना कि वो इम्यून है। ओके, तो इस तरीके से टोटल बात ये आ गई कि तमिलनाडु का लॉ जो है वो तो कहीं ना कहीं अभी तक जिंदा है, बाकी अब ये मुद्दे हैं, इनको 11 जजेस की बेंच अपने हिसाब से देखेगी। तो पूरे मुद्दे को हमने डिटेल में जाना। चलते हैं फिर से फ्रंट पेज पे। नेक्स्ट न्यूज़ है, रशिया ने तो देखो इंडिया को बाहर रखा जो अफगानिस्तान पीस टॉक्स चल रही है, बट यूएसए ने ब्रिंग कर लिया दिल्ली को बातचीत की टेबल पर। देखो यूएसए जो है वो डिमांड कर रहा है यूनाइटेड नेशन से कि भाई US, India, Russia, Pakistan, China, Iran, ये सारे कंट्रीज जो हैं अब अफगानिस्तान के दोनों स्टेक्स, दोनों स्टेक्स कौन से हो गए, एक तो अशरफ गनी जो कि प्रेसिडेंट लेड वहाँ की जो गवर्नमेंट है और दूसरा तालिबान, इन सब के साथ में मिलकर के अफगानिस्तान में पीस टॉक्स को कंटिन्यू किया जाए। इसी चीज़ को ध्यान में रख करके ये न्यूज़ आई है। देखो अब रशिया ने तो अपनी तरफ से बिल्कुल क्लियर कर दिया था कि इंडिया को एक्सक्लूड करेंगे, बट हमारे जो यूएसए के साथ रिलेशन है ना, जो कि कयास लग रहे थे ना कि डोनाल्ड ट्रंप के जाने के बाद में इंडिया के रिलेशन इंडिया के साथ मतलब प्रधानमंत्री मोदी के रिलेशन या फिर इंडिया के रिलेशन जो है वो जो, जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन से अच्छे नहीं होंगे। पर क्या है इक्वेशन वो कि वो कंटिन्यू हो रही है जो कि डोनाल्ड ट्रंप ने छोड़ी थी। फ़र्क इतना सही है, वो बिल्कुल रेडिकल कदम ले रहे थे इस वजह से, और जो बाइडन जो है वो बहुत सोच समझ करके ले रहे हैं। जैसे कि यूनाइटेड नेशन को कहीं ना कहीं इग्नोर करना शुरू कर दिया था, डब्ल्यूटीओ को इग्नोर करना शुरू कर दिया, डब्ल्यूएचओ को इग्नोर करना शुरू कर दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने। जो बाइडन ने उन चीज़ों को इग्नोर नहीं किया। फ़र्क इतना सही है, बाकी चीज़ें एग्जैक्टली वही कंटिन्यू या कैरी ऑन की जा रही है जो बाइडन के द्वारा जो ट्रंप ने छोड़ी थी। ठीक है, आज आप देखो टेररिज्म की बात करो, वायलेंस की बात करो, वुमेन राइट की बात करो, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की बात करो, इन सारे मुद्दों पर तालिबान जो है वो बिल्कुल एक्सट्रीमिज्म पे जाता है। तो इंडिया तो एक ही चीज़ कहता है कि अफ़गानिस्तान में ऐसा लॉ हो जो कि अफ़गान लेड हो, अफ़गान कंट्रोल्ड हो, अफ़गान ओन्ड हो, कि किसी भी दूसरे कंट्री का वहाँ पर से नहीं होना चाहिए। अफ़गानिस्तान के लोग हैं वो ही इस चीज़ को फाइनल आउट करें। ठीक है, साथ में अशरफ गनी जो अफ़गानिस्तान के प्रेसिडेंट हैं उनके साथ में एंगेजमेंट, और इसके अलावा जो अब्दुल्ला अब्दुल्ला हैं जो कि अभी high council for national reconciliation के चेयरमैन हैं वो, तो इन दोनों से बातचीत की जाएगी प्रॉपर वे में। तो overall USA, India, Russia, China, Pakistan, Iran, ये कहीं ना कहीं यूनिफाइड अप्रोच में बातचीत करेंगे कि अफ़गानिस्तान में आगे क्या होना चाहिए। तो यहाँ से एक चीज़ क्या है कि दिल्ली ने अपनी तरफ से जो कोशिशें की थी, डिप्लोमेटिक लेवल पे जो बातचीत की थी, उनका रिजल्ट निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि एक हम डिप्लोमेटिक सक्सेस के तौर पे देख सकते हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी आना बहुत ज़रूरी है। ओके, फिर यहीं से कंटिन्यू कर लेते हैं दूसरा आर्टिकल कि बाइडन ने जो काबुल का डाइस है, काबुल का जो पूरा प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर दिल्ली को भी इन्वॉल्व करना शुरू कर दिया। तो इसका मतलब क्या है, देखो जो बाइडन ने भी अपनी तरफ से पीस प्रोसेस को कंटिन्यू करने की बात की है, और जो बाइडन भी कहीं ना कहीं इस चीज़ को दिमाग में लेके चल रहे हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में यूएसए की मिलिट्री का प्रेजेंट होना यूएसए के लोगों के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। वो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि ये जो वॉर है जो कि एंडलेस हो गया है, 2001 से चल रहा है, ये देखो आप आज 20 साल से ज़्यादा टाइम होने को आया है, अभी तक कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा है। इवन वहाँ पर ट्रिलियंस मतलब billions of trillions of dollar मतलब बहुत पैसा खर्च कर दिया है यूएसए ने, तो इसकी वजह से बर्बादी बोले ज़्यादा हो रही है और हमारे जो ह्यूमन रिसोर्स है उसका और लॉस हो रहा है। देखो अफगानिस्तान है ना, वहाँ पर अगर कॉन्फ्लिक्ट चलता है तो साउथ एशिया में कहीं ना कहीं बहुत मुश्किलें कंटिन्यू रहती है और इंटरनेशनल रिलेशंस में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है यहाँ की पीस। आगे देखते हैं, तो बेसिकली ये जो बातचीत हुई है इसमें अफगानिस्तान में जो एम्बेसडर हैं यूएसए के जलमे खलीलजाद, यूएसए के रिप्रेजेंटेटिव जो स्पेशल एनवॉय भी हैं अफगानिस्तान के लिए यूएसए की तरफ से, तो वो अब बातचीत करवाएंगे हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है एस जयशंकर जी की, और साथ में बातचीत होगी यूएसए के जो डिफेंस सेक्रेटरी है जनरल लॉयड ऑस्टिन उनके द्वारा। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखो पांच इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जिनको हमें समझने की ज़रूरत है। नंबर वन, बाइडन जो है वो पीस प्लान को कंटिन्यू करना चाह रहे हैं, क्योंकि अभी यूएसए के लगभग ढाई हज़ार यूएस के जो मिलिट्री पर्सनल्स हैं वो अफगानिस्तान की सॉइल पर अभी भी डिप्लॉयड हैं। तो बाइडन जो है वो कोशिश करेंगे कि यहाँ से उनको निकाला जाए। देखो तालिबान के साथ एग्रीमेंट में ट्रंप ने बिल्कुल जल्दबाजी दिखाई थी और टारगेट ये रखा था कि एक मई आते आते हम यहाँ से विड्रॉ कर लेंगे। बट एक चीज़ और थी, उसमें ये डिमांड की गई थी कि आप नब्बे दिन तक जो है वो कोई भी मतलब सीज फायर वायलेशन नहीं करोगे, गोलियां नहीं चलाओगे। ये कमिटमेंट कहीं ना कहीं लिया गया था। बट यूएसए के लिए भी क्या है, थोड़ा सा ये जो कमिटमेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तरफ से दिया ना कि हम हमारे ट्रूप्स को एक मई से पहले पहले निकाल लेंगे, तो उसमें क्या है यूएसए में जो एंडलेस वॉर है ना, ये बिल्कुल ही बिल्कुल एक डिफेम्ड है, इसकी फेमस नहीं है ज़्यादा, अगेंस्ट में है वहाँ के लोग, ठीक है। तो एक तो ये मुद्दा हो गया कि निकालना, दूसरा निकालने के लिए क्या कंडीशन है, नब्बे दिन की बात की गई थी। बट वहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि पाकिस्तान जो है वो अपना सपोर्ट लगातार दे रहा है तालिबान को। तो तालिबान क्या कोशिश करेगा, कोशिश करने की क्या है साथ सोचने वाली बात, न तो वो अफगानिस्तान में अपनी रूलिंग को कम करना चाहता है, क्योंकि तालिबान को कॉन्फिडेंस हो गया है कि यूएसए बाहर अगर निकलता है तो अफगानिस्तान की सरकार वीक पड़ेगी, और सरकार अगर वीक पड़ेगी तो तालिबान फिर से पावर कैप्चर कर लेगा। और रही सही में पाकिस्तान वाले रीजन में भी तो तालिबान की अच्छी खासी पकड़ है, तो वो क्यों पाकिस्तान पे पकड़ अपनी लूज करेगा। इसके अलावा जलमे खलीलजाद ने जो पीस प्रपोजल दिया था काबुल को और तालिबान को, तो उस टाइम पर भी और साथ में जो टर्म्स है, टर्म एंड कंडीशन, अभी कहीं ना कहीं जो आप एक होती है ना कि देखो यूएसए ने अपनी तरफ से एक मई की जो डेडलाइन दे दी ना, अब यूएसए कहीं ना कहीं निकलने की कोशिश करेगा, एनी और निकलो यार जान छूटे तो बढ़िया है। तो इस केस में अब यूएसए के पास में ज़्यादा से नहीं रहेगा। अब इसी केस में अगर तालिबान से यूएसए बातचीत करे और ये कहे कि भाई जब तक आप पूरी कंडीशंस को नहीं मानोगे तब तक हम हमारे ट्रूप्स को विड्रॉ नहीं करेंगे, तो तालिबान फिर बाद में वहाँ पर लोअर हैंड हो जाता है, यूएसए का अपर हैंड हो जाता है। बट कंडीशन क्या है, एक मई को निकलने वाली। तो जल्दबाजी किसको है, यूएसए को। तो डिक्टेट कौन करेगा, तालिबान। ये भी रियलिटी हमें समझने की ज़रूरत है। चौथा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि यूएसए ने टर्की को भी इन्वॉल्व करना शुरू कर दिया है कि भाई काबुल और तालिबान, that means वहां की सरकार और तालिबान के बीच में पीस टॉक्स हम स्टैब्लिश करनी है, तो आप आओ। तो इसके लिए पाकिस्तान कंफर्टेबल फील करेगा, क्योंकि पाकिस्तान का अभी टर्की और मलेशिया के साथ में अच्छे टाई अप चल रहे हैं इस्लामिज्म को लेकर के, तो पाकिस्तान का एक अपर हैंड हो जाएगा। इसके अलावा पांचवा पॉइंट जो है कि जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो यूनाइटेड नेशन के थ्रू ये कन्वेंशन बुलाना चाहता है, जिसमें China, Russia, Pakistan, Iran, India, United States ये मिलकर के एक यूनिफाइड अप्रोच में काम करे। बट यहाँ पर नेटो जो है वो कहीं ना कहीं एक्सक्लूडेड है, तो यूरोपियन जो कंट्रीज़ हैं वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर के कंसर्न फील करेंगे। तो ओवरऑल हमने पांच पॉइंट जो थे वो हमने हाईलाइट करने की कोशिश की। सिविल वॉर देखो लगातार चलता आ रहा है वहाँ पे, तो अब देखने वाली बात है कि क्या बातचीत होती है, आगे टाइम बताएगा। एक तरफ का अफगानिस्तान की सरकार, दूसरी तरफ है तालिबान, और बाकी फिर बाद में ये सारी पार्टीज जो कंट्रीज हमने ऑलरेडी देख ली है। तो इसमें इतना ही था कंटेंट, आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें ये बताया जा रहा है कि जो ओसीआई जो है ना, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, उनको अगर जर्नलिज्म या रिसर्च का काम इंडिया में करना है तो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से उनको अप्रूवल लेना पड़ेगा और उसके बाद में फिर ये एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर कहा जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा कि एक बार नोटिफिकेशन गैजेट में डिक्लेयर हो चुका है, that means ये अब लीगल हो चुकी है चीज़ें, ठीक है, तो अब इनको फॉलो करना ही होगा। तो बेसिकली पॉइंट यहाँ पे ये था कि जो तबलीगी या फिर जो मिशनरीज हैं जो यहाँ पर अपने रिलीजियस एक्टिविटीज़ को प्रोपोगेट करने के लिए स्पीच वाली एक्टिविटीज़ में इनमें इन्वॉल्व होना चाहते हैं, तो बोला उन लोगों को अप्रूवल पहले लेना पड़ेगा। और ये चीज़ कोई पहले नहीं है, इसके पहले 2005, 2007, 2009 इनके नोटिफिकेशंस में भी ये चीज़ मेंशन्ड है, ठीक है। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि ये पहली बार ऐसा कुछ हो रहा है। बट यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने अपनी तरफ से जो किया है ना, बोला कि हमें जो राइट्स देने थे, जो रेस्ट्रिक्शंस लगानी थी ओसीआईज पे, उनको कंसोलिडेट करने की ज़रूरत थी, क्योंकि पिछले जो नोटिफिकेशन थे वो अलग अलग थे, तो मिस इंटरप्रिटेशन के चांसेस ज़्यादा थे, इसलिए हमने उनको कंसोलिडेट किया है, एक जगह लेकर के आए हैं। ये मुद्दा हम ऑलरेडी देख चुके हैं, आप इस इसको कंटेंट को एक बार खुद से रीड आउट करना। आगे चलते हैं। अब हम आ गए हैं इकोनॉमी पेज पे, जहां पर हम बात करेंगे कि प्राइवेट कंपनीज क्यों लगातार कोशिश कर रही है एनयूई को स्टैब्लिश करने की। तो बेसिकली रिलायंस, टाटा, अमेजॉन, पेटीएम, ये कंपनियां लगातार अपनी कोशिश बना रही हैं कि न्यू अम्ब्रेला एंटिटी स्टैब्लिश कर दी जाए। ये न्यू अम्ब्रेला एंटिटी काम क्या करेगी, देखो जिस तरीके से आज जो प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो ना, जो भी ट्रांजैक्शन के लिए यूपीआई बेस्ड जो भी, ठीक है, आईएमपीएस और ये ये सब प्रोवाइड कौन करता है, National Payment Corporation of India NPCI. अब ये अकेली एंटिटी है जो इतने ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस को देख पा रही है। तो आरबीआई ने क्या प्रपोजल दिया कि बोला कि हमें एक नई अम्ब्रेला एंटिटी बनाने की ज़रूरत है जो कि ये रिटेल ट्रांजैक्शन को देख सके। तो एनयूईज क्या होंगे कि आरबीआई के द्वारा एनवी।
साथ आरबीआई ने अपनी तरफ से प्रपोजल दिया जो कि एक नॉन प्रॉफिट एंटिटी होगी जो कि मैनेज करेगी सारे नए पेमेंट सिस्टम्स को, स्पेशली रिटेल सिस्टम जैसे कि एटीएम वाला हो गया, white label point of sale हो गया, आधार बेस्ड पेमेंट सिस्टम हो गया, या रेमिटेंस सर्विसेज हैं, इनको ध्यान में रखेगी ये पेमेंट वाली जो एंटिटी होगी। इससे क्या होगा, नए पेमेंट मेथड होंगे, नए स्टैंडर्ड होंगे, नई टेक्नोलॉजी होगी और एक सेटलमेंट सिस्टम में क्लैरिटी आएगी। इसके लिए ये एनयूई की बात की जा रही है। तो सभी जो प्लेयर्स हैं ना वो कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट करने के लिए रेडी हैं, वो इस चीज़ के लिए एंथुजियास्टिक भी हैं, ठीक है। तो अभी ज़रूरत किस क्यों है भाई, देखो करंट जो ये जो अम्ब्रेला एंटिटी होगी ना, ये रिटेल पेमेंट सिस्टम को जो है वो अभी करंटली तो देखो एनपीसीआई कर रहा है, तो एक नॉन प्रॉफिट एंटिटी अगर स्टैब्लिश कर दें और जिसमें बैंक्स जो हैं उनका से रहे, तो कहीं ना कहीं जो लोड है वो रिड्यूस भी तो किया जा सकता है ना, क्योंकि एनपीसीआई ऑलरेडी है ना यूपीआई, एईपीएस, रुपे कार्ड, फास्टैग, इन सब में ऑलरेडी अपनी इन्वॉल्वमेंट रख रहा है, तो एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, ठीक है। इसी के लिए ये एनयूई स्टैब्लिश करने की बातचीत की जा रही है। बाकी इस आर्टिकल को एक बार आप खुद रीडिंग मार दोगे और समझ में आ जाएगा। डिस्कशन यहीं खत्म है। Thank you very much.